बिगनहर का श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा कितने विचितराकृती है ना आपकी विशाल काय गज का शीश और उदर मानो अन्न का भंडार हो कहीं माता पार्वती को इस बड़ते संकट के बारे में सुचत करने में बिलंबना हो जाएं अरे अरे मुशक जी प्रतीत होता है मेरा अती सुंदर गोलाकार उदर आपके शीश परिस्थित हो गया है मैं थोड़ा उसका इस्थान परिवर्तित कर देता हूँ अरे रे समाली है मुशक जी संतूलन बिगड रहा है मेरा गणेश जी आपका नहीं बलकि आपके भारी उदर के बोच के कारण मुशक जी का संतूलन बिगड रहा है अच्छा अच्छा रुकिए मुशक जी मैं अपने उदर को संतूलित करता हूँ आप मेरी स्थिख पूरूब सह नहीं उत्तम ब्रभू ऐसे ही आपसमाली मुशक जी मुशक जी आप हस रहे है क्या किन्तु मैं पूर्ण विश्वास के साथ कह सकता हूँ मैंने किसी की हसने का स्वर सुना है गणेश जी की ऐसी अवस्था देखकर इतनी हसी आ रही है किन्तु मुझे स्वयम पर नियंतरन रखना होगा अरे अरे सीधे जाना है अच्छा अच्छा तो सीधी दिशा में जाने के लिए मुझे पुना अपना उदर विवस्थित करना होगा ये तो उत्तम युक्ती है मूशक जी देखा मूशक जी मेरा अती सुन्दर गोला कारूदर हमारा पत प्रदर्शक भी बन रहा है अब तो सब उच्छे धेना मूशक जी आपने मुशक कुछ कहा प्रभू हाँ हाँ मैंने पूछा अब तो सब उच्छे धेना मैं आपका स्वर सुन्ने में समर्थ हूँ प्रभू मैंने पुना किसी के हसने का स्वर सुना वहाँ उपर कौन है जो हसे जा रहा है अरे मूशक जी तो कुछ सुनी नहीं पा रहा है आपके उदर ने उनके कान जो ढख दिये है मूशक जी धीरे धीरे चलिए तो हम इस पत को सरलता से पार कर लेंगे मूशक जुटे की है क्यम्राज जी, आप यहाँ? देवगन, इतनी विपदाओं का सामना करने के उपरांत, गरेश जी के जन्मुद्सफ के हर्ष उलास ने एक बार पुना, मुझे नवीन्स पूर्ती से भर दिया, क्या हुआ अगनिदेव, आप इतने चिन्तित क्यों प्रतीत हो रहे हैं? देवराज में नकारात्मक विचार में डूबना नहीं चाहता, किन्तु मुझे अचानक इसमरन हो आया कि कैलाश पर हम घॉली के परवे के उस समय सभी कितने आनन्दित थे, और फिर ऐसी परिस्थित्या उत्पल होती गई कि हमारा आनन्द ही अवसाद में परिवर्दत होने लागा, मुझे ये भहा कि कहीं पुनाप, अरे मुझे ची का संथूलन तो बिगार रहा है, गिर रहे है वो. अधे! आप इस प्रकार क्यों हस रहे हैं चंद्रदेव? यहां आपको इतना हास्यास्पद क्या प्रतीत हो रहा है? आप, आप है हास्यास्पद जबसे आप मूशक जी पर आरुण हुए हैं मैं तब से आपको देख रहा हूँ आप अती अती हास्यास्पद हैं मैंने स्वयम को रोकने का बहुत प्रयास किया किन्तु मेरी हसी भूट पड़ी कितने विचितराकृती है ना आपकी खंब जैसे हाथ पाँ विशाल का एक गच का शीश और उदर मानो अन्न का भंडार हो कितने देख मेरे प्रभू का अपड़ कर रहें और तो और आपने कभी इस पर विचार किया है कि आपका आहर गहन करने के उपरांथ आपका उदर इतना हास्यस्वध हो जाता है अब कोई आपको ऐसी अवस्था में देखेगा उससे तो ऐसी आई जाएगी माता मैं आपको कुछ बताने का प्रयास कर रहा था जिससे आपको ग्यात होना आती आवश्चक है हाँ हाँ आवश्य बताईए माता माता आज फिर वही योग प्रकठ होने जा रहा है जिसमें उनका शिष उनके धर से विलग हो गया था हाँ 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 ऑचिछ अ से जाने गे हाँ हाँ नाथ, ये तो गनेश की चितकार थी मता मता प्रभु ये तो प्रभु का उदर बटला प्रभु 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 अनर्थ घोर अनर्थ. ये क्या हो गया पारवति नंदन गनेश ली को मता उदर मिच्ट प्रभु की फ्रभु प्रभु प्रभी ये तो गनेश के नंदन का सवर था अब तक तो उसे ठहल का रौट आना चाहिए घय था किन्तों बाहर से आने वाले उसके क्रंदन का स्वर कैसा पुत्रकार्तिके गनेश की इस चितकार का अवश्य कोई बड़ा कारण है अवश्य कुछ हुआ है उसे मैं वहाँ जाकर देखता हूँ और तुम माँ को शांत अठां का प्रयास करें जो आगया पिताश आज फिर वही योग प्रकट होने जा रहा जिसमें उनका शेश उनके धर से विलग हो गया प्रभू, उठले प्रभू, मेरे प्रभू, उठले उठले प्रभू, उठले गनेश, गनेश जी गनेश जी इस सावस्था में कैसा अनर्थ ही कैसे हुआ ही गनेश, पुत्र गनेश पुत्र गनेश चंद्रतेव, कदाचित सर्वपथम आप ही यहां पहुँचे थे ना तो क्या, उस समय भी आप यहां अपस्ते थे जब यह अनर्थ घटित हुआ बताईए चंद्रदेव, यह सब कैसे हुआ यह जब यह जब यह आप सुरीदेव यह सब चंद्रदेव के कार दीवे चंद्रदेव ने प्रभु का उपास किया, इतना खाते हैं वो, ऐसा खाऊ उनने, और चंद्रदेव की इस कुदरिष्टे के कारण मेरे प्रभु का कुदर पढ़ गया मेरे प्रभु, यह आपने क्या कर दिया चंद्रदेव? यदि माता पार्वती को ग्याद हुआ, तो वो कोपे ठोकर हम सभी का विनाश कर देंगे माता, माता सुनिये तो, माता मुझे ग्याद है आप गणेश को लेकर ही व्याकुल, मैंने भी उसकी चितकार सुनी है किन्तो मुझे विश्वास है वो फूर्ण रूप से कुशल ही होगा मता, क्योंकि भला उससे शती कोई कैसे पहुचा सकता है मेरी बात सुनिये मा, मेरी बात मानिये मा, मा सुनिये तो पूरू में भी जब ऐसी स्थिती उत्पन हुई थी गणेश का शीश उसके धर से विलग हुआ था तब देवी पार्वती अपने आवेग में किस प्रकार सबको सर्वनाश करने पर आतुर हो गई थी ये, समरन है न आप सबी को ये, ये क्या अनर्थ हो गया मुझसे ये, क्या अनर्थ हो गया गणेश, सुप्त्र गणेश मादा पार्वती इसी ओर आ रही है, हमें उनके समक्षे नहीं पढ़ना चाहिए हमारी सुरक्षा इसी में है, कि हम यहां से कहीं दूर अड़ जाएं पुत्र गणेश माँ सुनिये मा, मा रुख जाएं मालता तो यह पाँच गई गणेश गणेश को लेकर इतनी चिंतित है मा की, उनके मुख से शब्द ही नहीं निकल रहे है मैं ही पुछता हूँ कि गणेश कहा है देवगण मा ने और उनके साथ हम सभी ने गणेश की चितकार सुनी थी मुझे विश्वास है जिसे सुनकर ही आप सभी भी यहां एकत्रत हुएं मैं तो गणेश को लेकर टहल ने निकला था मैं आगे बढ़ गया खिंतु उस समय वो यहीं कहीं था तो क्या आप में से किसी ने उसे देखा है क्या उसकी चितकार का कोई कारण आप सभी में से किसी को ग्यात है मुशक जी यह तो मुशक जी का स्वार है हाँ मा कि तू अरुधन क्यों कर रहे है क्या है उनकी विलाब का कार अब तो मेरी कोई रक्षा नहीं कर सकता क्योंकि माता को तो सब कुछ ग्यात हो जाएगा क्यों करके क्योंकि ऑदा remains क्योंकि आंप ग हा का बाज़ क्योंकि पůन कर दो कि अहीं! कि अहीं! कि अहीं आומע? कि अहीं! कु आ Horo करेश, अतुमा, माँ! करेश, पुटर, पुटर के आवे तो में! उठो, आनुच! मा, मा ये! आपके रेचर खोलो, पुटर! वही हो गया, जिसका मुझे बैय था! यदि मैं पूर्व में ही समय रहते, माता पारवती को इस संकट का भास करा देता, तो कदाचित, वह गणिश जी को भावन से बाहर ही नहीं आने देती, फिर ये अनर्थ नहीं होता! ये कैसे हो! हम सभी तो देवी पारवती के क्रोध को लेकर ही आशंकित थे! महादेव के क्रोध की तो कलपना भी नहीं की हमने! अब यदि वह अपने पूर्व आवेश में आ गए, तो और भी घोरा निष्ट होगा! आप सभी ने, कै मेरा प्रश्ण नहीं सुना? मेरे पुत्र गणेश के साथ, ये कैसे हुआ? मादेव! ये सब किंद्रदेव के कारट हुआ! परफू कितना पोजिन करते हैं उसका पास किया उन्होंने! उनके दुए स्पूर्ण कोदिश्टी जे कारी ने या अनर्थ हुआ! जब से आप मुशक जी पर आरुण हुए हैं, मैं तब से आपको देख रहा हूँ. कितने विचित राकृती है ना आपकी। खंब जैसे हाथ पाऊं। विशाल काय गज का शीश। और उदर मानो अन्न का भंडार हो। माता, माता मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई। क्षमा कर दीजिए माता, क्षमा कर दीजिए। उद्वानोचे। कैसे देवता है आप। क्या आपको इतना भी ग्याद नहीं। कि एक बालक को उसके भोजन के लिए नहीं टोकते। अर आपने मेरे पुत्रिगडेश के ही भोजन पर बुरी दृष्टी डाली। ओभास किया उसका। जिसके कारण ये अवस्था हुई है मेरे पुत्रिगडेश की। माता, महादेव, मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई। मेरे इस भूल के लिए मुझे क्षमा कर दीजिए। चंद्रदे, आपने जो किया वो सर्वतानुचित्था। प्रभू, मैं क्षमा की भिक्षा मांगता हूँ। मुझे क्षमा कर दीजिए। शमा कर दूँ, आपको। यहां मेरा पूत्रमोर्चित पड़ा है। उसका उदार भट गया। जिसका करण आप है। प्रभू, मैं मात्रपने बचाव हे तुक्षमा याचना नहीं कर रहा हूँ। मेरा विश्वास कीजिए। यह तो एक सरल परिहास था। मैं गणेश जी का अनिष्ट नहीं चाहता था। वे मेरे शब्दों और मेरे कारण से मुर्चित नहीं हुए। चंद्रदेव, अपनी भूल को छुपाने का प्रियास मत कीजिए। गणेश मुशक के ओपर से अवश्य नीचे गिरा। किन्दु क्या यह सत्य नहीं कि उसका उदर आपकी कुद्रिष्ट के कारणी फटा है। तबु, मुझसे भूल हुई। मेरा व्यभार अनुचित था। मैं अपने इस व्यभार के लिए लच्चित हूँ। अब आप से और माता से क्षमा याचना करने के सिवाए मेरे पास और कोई उपाय नहीं। चंदर देव, आपने चो कुछ भी किया, वो तंड नहीं है। देवचित व्यभार की सभी सीमाएं लांग करता। एक पालक कर नहीं। अपी तु सर पर थाम, पुझ्चे देवता का भी अपमान किया आपने। वही देवता जिसके आप सभी रिणी है। जिसने अन्यक अफसर पर आप और अन्य देवताओं को संकट से मुख कराने के लिए कठोड संगर्श किया है। कृपया, शान्त हो जाएए, महादेव। अन्य था आपके क्रोद से, श्रिष्टी में विनाश आरम हो जाएगा। हम आपसे निवेदन करते हैं, महादेव। चंद्रदेव से ये भूल अकारन ही हुई। कृपया, शान्त हो जाएए। गनेश के साथ जो हुआ, उसमें आपकी बहुत बड़ी भूल है। किन तो जो आपने किया, वो किसी बुरे आशर से निए। आप उसके परिनाम से, अन्भेग्यत है। इसलिए हम आपको शबा करते हैं। महादेव ने उचित देड़ने लिया। अनिता स्थिती नियंद्रन के बाहर चली जाती। कदाचत मुझसे ही सुनने में कोई भूल हुई। क्या कहा अपने प्रभू। हम, हम इने शमा करते हैं। उमा, शान्द हो जाब रिये। गनेश, पुना स्वस्थ हो जाएगा। क्योंकि जो गनेश, सभी के संकटों को हरने में समर्थ है। जो स्वयम विग्न हरता है। उसे भला कोई, संकट कैसे प्रभावित कर सकता है। क्या आप वो नहीं देख रहे हैं। आपका पुत्र यहां जेत पड़ा है। आहत है वो। कैसे पिता है आप। आपके पुत्र बन निरंतर संकट पर संकट आते रहते। कभी देवताओं के कारण उसका शीश उसके धर से विलग हो जाता है। तो कभी आपके परमभक्त परशुराम के कारण उसका दंध खंडित हो जाता है। और आज आज चंद्र देव के कारण उसका उदर पढ़ गया। और वो यहां चेप पड़ा है। नहीं ब्रभू। अपने बुत्र को बार बार इस पीडा में देखने का कश्ट मैं नहीं सैन कर सकती। मैं आपके पीडा समझता हूँ। मैं भी उसका पिता हूँ। अपनी संतान को पीडा में देखकर माता पिता को कैसा कश्ट होता है। उस बात से भली भादी परिचित हूँ। किन्तु मैंने चंद्र देव को उलाना दी है। वो अपनी भूल स्विकार कर चुके हैं। अब हमें भी शान्त हो जाना चाहिए प्रिये। क्योंकि क्रोध में लिया हूँ और निर्ने सभी के लिए निष्टकारी होता है प्रिये। आप मेरी पीडा समझते हैं। ये खहकर एक मा की ममता का अपमान मत कीजिये नाथ। कदि आप एक मा की पीडा समझते तो आप चंद्रदेव को उनके डंग के लिए इतनी सरलता से शमादान नहीं देते प्रभू। जिनोंने मेरे पुत्र का उभास किया। जिसके कारद मेरे पुत्र यहां इस सवस्था में बड़ा है। आपको चंद्रदेव की बीडा दिखती है स्वामी। के तो आपको अपने पुत्र की बीडा नहीं रिखती। ओ मा, मैं कोई पक्षपात नहीं कर रहा। यदि गनेश को शती पहुंचाना चंद्रदेव का प्रयोजन होता, तो आपसे पूर्व उन्हें मैं दंडित कर चुका होता। किन्तु उनके शब्दों का ऐसा प्रवाप पड़ेगा। इस बात का भान नहीं था उने। उनसे अज्ञानता में ये भूल हुई है। इसलिए मैं आपसे भी आग रह करता हूँ। शान्त हो जाओ मा। अब इस बात को इतना बड़ा मुल्ले मत दो। क्योंकि यदि हमने चंद्रदेव को दंडित किया। तो उससे संपून जीवों का नाश हो जाएगा। संपून श्रिष्टी को कस्थ होगा। और ये मत भूलिए। जगत्पित और जगत्जन्नी होने के नाते हमारे बहुत बड़े उत्तरदाइत्ति है। मैं आपको आदेश देता हूं देवी पारवती। शान्त हो जाएए। अचे थैस्वाव। आपको आपको जाएए। ये एक अपको आपको आपकोप। झाल, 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 झाल जाल, झाल, पुछेग कहते है लात, बार-बार कष्ट प्राप करना, आहद होना, तो हमारे पुत्र की ही नियती है, जकचन नहीं हूं मैं, इसलिए एक साधार अन्मा की मम्ता का आनुबहँ करने की स्वतंत्रता नहीं है पुछे, होट जगत पिता है आप इसलिए अपने परिवार के लिए शस्त्र उठाने की अनुमती नहीं है आपको इस समपोर्ट श्रिष्टी में हम दोनों से अधिक लाचार माता पिता कोई और नहीं सब कुछ होने के बाद भी हम दोनों अपने पुत्र के लिए कुछ भी करने के लिए असमर्थ है महादिल मेरा पुत्र यहां किरा अपने जीवन के लिए संगर्ष कर रहा है और मैं शांत्रा हूँ नहीं प्रभु मैं अपने दायत्वे निभाने में असमर्थ अज़ो अपने नहीं वादा वादा उमादा वादा मादे वा क्याव कया दो, आक कया। अमा एग जो, मा एग को जो मा एग Er दो मा एग मा एग प्रभू, प्रभू कुशले प्रभू, प्रभू, आप उन्हें मुर्चा से जाकृत होगे, प्रभू मुशक जी, मैं जाकृत नहीं होगा तो और क्या करूँगा ये मोदक यहाँ वहाँ बिखर गए है किन्टू, किन्टू आप मेरा उदर फट गया तो क्या हुआ मुशक जी, मैं परम्ब्रम महागन पती जी काई तो अंशू मुशक जी, मुझे कोई शती नहीं पहुँच सकती और अब आप अपने प्रश्ण पूछना बंद कीजिए हाँ, देखिए कोई मोदक गिरकर दूर तो नहीं लुड़क गये है सबके सब लोटकर मेरे उदर में ही जाएंगे एक भी नहीं छोड़ूँगा मैं, फिर उदर बानकर लोटना भी तो है नहीं तो मा चिंता करेंगी, और निद्रा का भी तो आनंद लेना है अरी मुशक जी, आप इतना भी नहीं समझते क्या मा के समक्च ऐसे ही चला जाओंगा, तो क्या वो व्यधित नहीं होगी देवता होया मानव, नियती सभी को विवश कर देती है परन्तु बुद्धी जीवी वही है, जो हर परिस्थिती का सामना करने के लिए सदैव तयार रहते है